हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel legal help in Hindi में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि सुप्रीम कोर्ट ने अभी हाल ही में आपराधिक सुनवाइयों के बारे में निचली अदालतों के लिए कौन कौन सी गाइडलाइंस को जारी किया है। सुप्रीम कोर्ट ने 6 नवंबर 2018 को आपराधिक मुकदमे के संदर्भ में जिन जिन बातों को ध्यान रखना चाहिए इसके बारे में दिशा निर्देश यानी कि गाइडलाइंस को जारी किया है। केरल हाई कोर्ट के आदेश को निरस्त करते हुए न्यायमूर्ति अभय मनोहर सप्रे और न्यायमूर्ति इंदु मल्होत्रा की पीठ ने ये कहा कि सीआरपीसी की धारा 231(2) के तहत गवाह से पूछताछ करने के किसी आवेदन को स्थगित करने से पहले उस आवेदन पर गौर करने के दौरान आरोपी के अधिकार और जो अभियोजन पक्ष है उसके विशेष अधिकार के बीच संतुलन बनाया जाना चाहिए। राज्य की अपील पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने ये पाया कि हाई कोर्ट ने निचली अदालत के आदेश को पलटने का कोई कारण नहीं दिया था। खंडपीठ ने कहा कि सीआरपीसी की धारा 231(2) के तहत आवेदन के दौरान कुछ कारणों पर गौर किया जाना चाहिए, जैसे कि गवाह या फिर गवाहों पर किसी भी प्रकार का अनुचित प्रभाव पड़ने की आशंका तो नहीं है। दूसरा ये कि गवाह या फिर गवाहों को किसी भी तरह की धमकी दिए जाने की आशंका ना हो। ये आशंका कि अगर स्थगन नहीं दिया गया तो गवाह एक ही तरह के तथ्यों के आधार पर ऐसी रटी रटाई बातें कह सकता है जो कि अभियोजन की बचाव रणनीति को बिगाड़ देगा। उस गवाह की याददाश्त खराब होने की आशंका जिससे कि पूछताछ हो चुकी है। सीआरपीसी की धारा 309(1) के संदर्भ में अगर मुलतवी की अनुमति दी गई है तो मुकदमे में देरी हो सकती है और गवाह अनुपस्थित भी हो सकता है। कुछ हाई कोर्ट के फैसलों का जिक्र करते हुए खंडपीठ ने ये कहा कि सीआरपीसी की धारा 231(2) के तहत न्याय के आधार के लिए कोई गैर लचीला फार्मूला नहीं हो सकता है। विवेक का प्रयोग मामले के आधार पर होना चाहिए। ये पता लगाना जरूरी है कि अगर आवेदन को खारिज कर दिया जाता है तो क्या स्थगन चाहने वाले के खिलाफ कोई पक्षपात की धारणा तो नहीं बन जाएगी। इन बातों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। इन्हीं सब बातों की चर्चा करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कुछ गाइडलाइंस जारी कर दी हैं, जिसमें से सबसे पहले ये है कि अभियोग निर्धारण के बाद मामलों का विस्तृत कैलेंडर तैयार किया जाना चाहिए। दूसरा ये कि केस कैलेंडर में उन तिथियों को स्पष्ट उल्लेख किया जाना चाहिए कि मुख्य गवाह और दूसरे गवाह से पूछताछ और अगर आवश्यक है तो उनकी इन्वेस्टिगेशन की जानी चाहिए।
एक ही विषय वस्तु पर अगर पूछताछ की जानी है और अलग-अलग गवाहों से करी जानी है तो आसपास की अवधि के दौरान ही करी जानी चाहिए। CrPC की धारा 231(2) के तहत जो स्थगन करने का अनुरोध है वो केस कैलेंडर की तैयारी से पहले किया जाना चाहिए। स्थगन के अनुरोध का पर्याप्त आधार जरूर होना चाहिए। अगर गवाहों से पूछताछ को स्थगित किया गया है तो निचली अदालत को उस संभावित तारीख का उल्लेख करना चाहिए ताकि उससे दोबारा पूछताछ की जा सके। गाइडलाइंस के अनुसार केस कैलेंडर का सख्ती से पालन किया जाना चाहिए। जिन मामलों में निचली अदालत ने गवाहों से पूछताछ को स्थगित करने के अनुरोध को मान लिया है, उनमें गवाहों को अनुचित रूप से प्रभावित करने और उत्पीड़न या फिर धमकाए जाने की किसी भी तरह की कोई आशंका नहीं होनी चाहिए। अगर ऐसा होने की संभावना है तो उसका स्थगन रोक दिया जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा वीडियो कि सुप्रीम कोर्ट ने आपराधिक सुनवाइयों के बारे में निचली अदालत को कौन-कौन सी गाइडलाइंस जारी की हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you very much.